इस बात को अपने तक रखना Keep it to yourself Next sentence is उसके होट फट गए है Her lips have chapped फटे होट यानि chapped lips Her lips have chapped Our next sentence is यह चर्की मेरी है This spool is mine Kite flying में जो आप चर्की यूज़ करते हो That is called spool Next sentence is काम पर लग जाओ Get to work Our next sentence is मुझे याद दिला देना Remind me Next we have चुगली करना यानि बैक बाइटिंग बैक बाइटिंग ताना मारना टॉंट और टॉंटिंग मांग निकालना पाटिंग हैर पाटिंग हैर Next we have मेरे साथ चलो अकंपनी में अकंपनी में Next we have अच्छा सच में रेली रेली Next we have इसे आजमाते हैं Let's try it Let's try it Next sentence that we have is घबराओ मत Don't panic किसी के sudden demise यानि की अचानक death होने पर जब हमें कहना होता है कि वह अब इस दुनिया में नहीं है Then we should say He is no more in this world He is no more in this world बारिश के समय में जो काली घटा दिखाई देती है आसमान में उसे क्या कहते हैं काली घटाएं दिख रही है Dark clouds are visible Next we have यह तुम्हारे मतलब की बात नहीं है This is none of your business This is none of your business किसी को बहुत गुसा आ रहा और उसे शान्त कराना हो तो आप कहते हैं शान्त हो जाओ Then we say calm down किसी से पार्ट होते हुए यानि जुदा होते हुए हम उसे कहते हैं जल्दी मिलेंगे See you soon See you soon Thanks for watching Stay tuned with me for such informative video